ओ भाई इधर देखो ये खेट तलाब बन गए है दोस्तों लगतार बारिज को जैसे बार जैसे हालात हो गए थे नमस्कार दोतों गुड मॉनी तो चार दिन बाद आज बारिज रुगी है वाई देखो इधर पहाड देखो कैसा दिख रहा है मस्त कोहरा कोहरा है चार दिन तक लगतार बारिज के उपर बारिज हो रही थी और देख सकते हैं अभी मॉर्णिंग के साथ बजने वाले हैं और बारिज रुक गई है राज को बारिज हो रही थी अभी अभी रुका है और मौसम मस्त हो रहा है मस्त ठंड़ ठ्थेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटे ब्रस की। हाड़ दीक ही नहीं रहा है भाई और अब हुआ ripन देकल कुछिबुटिकुदिकुआ हाँ ग你们ें महें सब्सक्राइब जब adoption छै तिया बousing लाइब शेथी दिभाऊ पटर नहीं दिख रहा था लेकिन अभी पानी कम हो गया है यहाइग चल रहा है अगम ठंड़ा हो चल रहा है आद भर इतना थंड लगना कि अशा लग थे ठंड कमा सुरूब हो गया कि म촉अ रोक्त पंखा अम लोग रोज पंखा चल आख सोते हैं लेकिन आज पहली बार पंखा बंद कर के सлыकना और लाइट भी नहीं थै आ nerve लह बिश्चा ठाध लाइट दे रहे तो तीन दीन से लाइट भी मतलब ठीक से नहीं आ रहा है रहा अब रहता है दो घंटा तीन गंटा चार गंटा पांद तक गोल रहता है विज तो दिन बर मेरा फोन स्वीच अफ हो गया था साम को लाइट आया है इतना बारिस में भी स्कूल जा रही है योगिता देखो चातरी पकड़ के को ने का योगिता है को ने योगी इस कुल ने छुट्टी है आज मज्जा है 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 अधक पानी मनिया है ना गूर जी मन हाथ है चुट्टी रहीता आज ना तिसरा दिन लगतार बारिस कि ऊपर बारिस हो रहा है बस बारिक बारिस होता है हलका हलका और कपडे ओगेरा भी सूपते नहीं भाई है यह मेरा डोठों शाड्ट疫 дости चुका है पंखा के नीचे सुखाना पड़ता है लेकिन लाइट भी गोल है आज रात से लाइट आएगा तब सुखाएंगे अभी भी हल्की हल्की बारिस हो रही है दोस्तों अभी मोर्निंग के 5 बच कर 35 मिट हो रहे हैं और राद भर बारिस हुई भई यह और देख सकते हैं अभी घर से निकलाना तो कम हो रहा था अभी तो और जादा बढ़ गया है भाई देख सकते हैं पूरा खेत तलाब बन गया है इधर नाला नाला तरफ जा रहा हूं देखते हैं नाला में कितना पानी जा रहा है अपने गाउं का छोटा नाला है ना तो गाउं का जितना भी पानी हे उसी नाले में आता है तो देख के आता है कितना पानी आ ठीके देखू उपर तरफ से कितना पानी आ रहा है इसको मुझे क्रॉस करके उधर जाना है खेद तरफ। इधर देखो यह खेद वन गेए और साइड है चोटा सद आ इसमें देखो कितना पानी जा रहा है ये वाला खेत हमारा है इसमें उतना पानी नहीं भर रहा है बाकी ये वाले खेत पे देखो कितना पानी भर रहा है धान भी नहीं दिख रहा है चलो उधर से ऐसे घूम के जाएंगे उसमें मेड दिख रहा है ना खेत का मेड ये पहले न दिखाई नहीं दे रहा है ऐसे घूम कर जाएंगे और मेड वगेरा को देख कर चलना पड़ता है क्योंकि साप वगेरा पी जाता है यहां पर यह देखो यह सब पानी हमारे खेत में जा रहा है राद भर बारिस हुई और अभी भी हो रहा है पता नहीं दिन भर हो सकता है यह देखो कितना पानी जा रहा है कुछ दिन पहले सूखा था पानी बहुत कम था खेट में अभी तीन दिन से लगतार बारिस हो रही है ना पूरा खेद भर गया यह देखो यह बड़ा वाला नाला है सभी गाउं का पानी जो इसी नाले में आता है उधर और बड़े वाले में जाकर मिलता है मुझे तो इस साल थोड़ा कम लग रहा है क्योंकि पिछले सालिस्ते भी ज्यादा पानी आया था दोस्तों लगतार बारिस को जैसे बार जैसे हालात हो गया थे अपने गाउं में तो इतना नहीं हुआ था लेकिन नदी किनारे जो है ना वहां के जितने भी गाउं है उन सब को बहुत विब्डियो शूट करया है ऐडू पूल नदी का मेरा फोन में बैटरी भी कम था तो बलोग भी नहीं बनाया क्योंकि हमारे तरफ जब भी बारिस होता है या ज्यादा कुछ फावा चलता है आंधी दूपान चलता है न तो हमारे तरफ लाइड जो हग बूल हो जाता है तो एक दिन दो दिन तक ऐसे भी गुल हो और पूल के उपर चभी पानी जा सकता है वाई मैं आया था एडू पूल कुछ समान खरीदने के लिए तो सोचा यहां का वीडियो बना लेते हैं देख सकते हैं उपर कितना पानी बहुत ज्यादा पानी दिख रहा है पूरा नीच नादी के किनारे किनारे जड़ डूब गया है अभी थोड़ा कम हो गया है पहले ना बहुत ज्यादा था पूल को थोड़ा सा बचा था बस टच करने के लिए वाटर जो है वाटर लेवल बहुत बढ़ गया था भी थोड़ा सा कम हुआ है एक घंटा पहले का वीडियो देखना इसी में एट कर दूंगा ठीक है और यह लिएन नीचे साइट का नाजारा देख सकते हैं कितना पानी जा रहा है यहां पर बहुद ज्यादा सोट भी हो रहा है वाटर का जो की सुनाई नहीं दे रहा होगा वाज भी यह देखो भlingen कितना पानी जा रहा है कतरी किनारे किनारे का खेत जो है पूरा डूप गया है उधर दीख रहा होगा यह देखो बहुत सारे लोग देखने के लिए आए हैं और यहाँ पे रुक रुक के ना फोटो भी किज़वार हैं सब लोग सेल्पी लेने हैं और कोई-कोई तो रील भी बना रहे थे वहाँ पे इसे नदी का उपर सइड है इधर इसे पानी आता है उधर देख सकते हैं मस्त पानी आ रहा है उपर बहुत ज्यादा बारिस हुआ होगा उपर तरफ हमारे तरफ भी हुआ है बारिस और यह देखो यह नीचे वाला पूल है यहां पर दोठो पूल है एक ठो पूल सामने में भाई खड़े ओकर क्यों जो भी आ रहा है यहां पर रुक के देख रहा है चार मेंट पांच मेंट चेल पी ले रहे हैं उसके बाद जा रहा है सभी लोग अभी थोड़ा सा माऊसम साफ है तो दोस्तों इसी के साथ आज के लोग हम लोग यहीं पर एंड करते हैं उमीद है आप लोग को अच्छा लगा होगा अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भीना भूलने ठीक है तो जल्दी मिलते हैं आप लोगो से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाब बाइ, नमस्कार, जय जोहर